हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही टेस्टी सी एक ऐसी रेसिपी जो आपने खाई भी बहुत होएगी और बनाई भी बहुत होएगी और झटपट से बनकर तैयार भी हो जाती है। तो आज हम उसमें थोड़ा सा बदलाव करेंगे। आज हम बनाएँगे टमाटर और मटर डाल के बहुत ही स्पेशल सी मैगी। ये देखने में सिंपल होती है पर बहुत ही टेस्टी होती है दोस्तों। एक बार ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा मेरे स्टाइल में, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो मैगी के पैकेट लिए हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगती है दोस्तों। तो ये नॉर्मल मैगी है। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं दो कटे हुए छोटे-छोटे टमाटर, इसे अच्छे से छोटा-छोटा काट लिया है और साथ ही में लिया है दो हरी मिर्च। तो इस तरह से दो हरी मिर्च को लेंगे और यहाँ पे मैंने लिया है उबले हुए मटर। इसके अंदर मटर का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों। तो ये मैंने बॉईल करके ले लिया है ताकि हमें ज़्यादा उबालना ना पड़े इसको। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल और साथ में कटा हुआ टमाटर और हरी मिर्च को डाल देंगे इसके अंदर। तो इसको अच्छे से भूनना है। तो चलिए इसके अंदर डाल देते हैं मटर और टमाटर। तो इसको अच्छे से भूनेंगे हम जब तक इसका तेल रिलीज नहीं होगा और थोड़े मैशी हो जाएँगे जब तक इसे भून लेंगे। तो आप भी एक बार ये टमाटर और मटर वाली मैगी जरूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे हम बॉईल किए हुए मटर को भी डाल देंगे इसके अंदर। तो चलिए करते हैं इसे मिक्स और अच्छे से मिक्स करना है इसको, और बहुत ज़्यादा देर तक पकाने की जरूरत नहीं है इसे, क्योंकि हमने मटर पहले ही बॉईल कर लिया था। तो स्वाद अनुसार डालेंगे यहाँ पे नमक, थोड़ा सा डालेंगे हम धनिया पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी डालेंगे हम यहाँ पे गरम मसाला और साथ ही में डालेंगे थोड़ा सा TOMATO KETCHUP। ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा इसके अंदर, क्योंकि मसाले इसके हम अंदर मैगी मसाला भी होता है तो इसलिए हम इसमें ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे। तो चलिए इसे अच्छे से मिक्स करते हैं। मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे जो मैगी मसाला होता है वो डाल देंगे। तो अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मैं दो पैकेट मैगी बना रहा हूँ तो दो पैकेट मैगी मसाला भी डाल दूँगा। तो चलिए इसको इस तरह से डाल देंगे मैगी मसाला को। तो दोनों पैकेट डाल देंगे। बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है दोस्तों ये। तो इसको अच्छे से करेंगे मिक्स। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी डाली है ओरिगेनो और साथ ही में डालूँगा मैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। ये इसका फ्लेवर और भी बढ़ा देंगे। अगर आप खाते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं इसे। तो चलिए इसे अच्छे से करेंगे मिक्स। तो ये भुन चुका है, ज़्यादा इसको भूनने की जरूरत नहीं होती। और मैगी तो वैसे भी दो मिनट में बनती है।
तो यहाँ पे मैंने लिया है पानी। पानी आप अपने हिसाब से डालिए, वैसे एक कप, एक मैगी में एक कप पानी डलता है तो आप दो कप पानी डाल सकते हैं अंदाज से अपने। तो थोड़ा सा हमने वेजेस भी डाले हैं तो थोड़ा सा पानी आप बढ़ा लीजिए इसमें। तो इसको अच्छे से करेंगे मिक्स और बॉयल आने पर इसमें डालेंगे अब हम मैगी। तो मैगी को चाहे आप तोड़ के डालिए, चाहे आप सीधा ही डाल दीजिए। तोड़ के डालने से दोस्तों ये होता है कि थोड़ा सा जब हम खाते हैं तो थोड़ा सा टूट जाती है तो अच्छी रहती है। तो इस तरह से मैगी को डालेंगे और अच्छे से बॉयल आने का इंतज़ार करेंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो जैसे ही बॉयल आएगा ये सभी मैगी बैठ जाएगी। तो लीजिए इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसे अच्छे से बॉयल आने का इंतज़ार करेंगे। तो यहाँ बॉयल आ चुका है। तो दोस्तों मैगी बहुत ही जल्दी बनती है, मैगी में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। इसमें हमने जो मटर लिए थे वो बॉईल किए हुए लिए थे, क्योंकि दो से तीन मिनट लगते हैं जब इसमें पानी डालते हैं तो दो से तीन मिनट से ज़्यादा मैगी बिल्कुल भी समय नहीं लेती। तो चलिए इस तरह से अच्छे से इसे पका लेंगे। तो इस तरह से पकानी है तो देखिए जैसे जैसे पानी सूखता जाएगा वैसे वैसे मैगी बनती जाएगी। तो लीजिए बनकर तैयार हो गई है। तो करते हैं इसे सर्व। तो लीजिए मटर और टमाटर वाली मैगी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, नया फ्लेवर है, बहुत ही अच्छा लगता है। अगर मैगी को थोड़ा सा आप चेंज करके बनाएँगे तो बच्चे भी बहुत खुश होते हैं खाने में। तो आजकल तो सर्दियां चल रही हैं, बहुत सारी वेजिटेबल आ रही है, आप चाहें तो इसमें वेजिटेबल खूब सारी डाल भी सकते हैं। तो अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।